मदू में हो क्यों जाती है? यह सबसे बड़ा सवाल है जो लोगों के बन में उठता है आईरवेट के अनुसार तीन हमारे कॉंपनेंस होते है बात, पित, कफ जिसके अंदर कोई भी अगर डी अरेंजमेंट आ जाए तो उस वज़े से मदू में हो जाती है यह घैनक्रियास के बीटा सेल से इंसुलिन ना बनने की वज़े से होती है यह हम सब जानते है लेकिन हम ये नहीं जानते कि अगर इसे कंट्रोल ना किया जाए, अगर इसका समय पर इलाज ना किया जाए, तो कितनी ही खतरनाग बिमारी है जो हमारे शरीर को पकड़ सकती है, उसके अंदर हार्ट अटैक भी है, आपका दिल धड़कना भी बंद हो सकता है, आपको पैरलिस के माध्यम से आप तक पहुंचाई जा रही है, यह आपके बजट में है 5 रुपे गोली और उससे बड़ी बात, यह एक ऐसी रिसर्च है, भारत सरकार के आधीन संस्थान की ऐसी रिसर्च है, जो आपकी मदू में को तो कंट्रोल करेगी, कितनी सारी दवाईयां आप लेते इस तरह की बिमारी से भी आपको बचाएगी